मैं समझता हूँ जितना सीरियसली हमारे स्पी साब ले रहे हैं, जो फुर्ट मौके पर आपके सामनों पस्तिते हैं, आईवी साब आए हैं, और जिस डंग से तटपरता से प्लिस काम कर रहे हैं, मुझे लगता बहुत जल्दी ऐसे लोग ग्रबदार हो जाएंगे, और इस ए बार कोई घटना हो जाती है, तो मैं समझता हूँ निश्यत रूप से इसका भी खुलासा कर देंगे, और जो लोगों ने किया है, तो सलाख हो पीछे जाएंगे, और अच्छी बात है कि जिनके उपर फाइरिंग हुई, वो सेफ हैं सुरक्षित हैं, जो फाइरिंग को सेक्योर किया गया है, वहाँ पर टीम्स जो हैं उसको अनेलसिस कर रही हैं, और उसमें जो कुछ वाइटल लीड्स मिली हैं, उनके उपर वार कर रहे हैं, और हम आशावान है कि हम इसके तहर तक जाते हुए इसको बोल पाएंगे, सर कौन लोग थे अभी पूस्तास में प्रिश का विश्य है, और जो हम इसमें उनको डिवलप कर रहे हैं, और इसका जैसे पूरा सामने सारे चीज आएंगे, तो आपके सामने रखे हैं, जो क्या क्या रन रहा है, यह पूरी गटन हुए है, उसको पूरा जैसे मैंने कहा, कि सारे सामने से देख जा रहा है, और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ ही चैनल को लाइक, फोलो और शेयर करना बिल्कुल मज़िए क्योंकि हमें इंतजार बना लटा है आपके कमेंज का पिछले कुछ समय में बिल्कुल जो क्राइम है उसको पुलिस ने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल जो क्राइम है अब कभी कबार कोई घटना हो जाती है तो मैं समझता हूं निश्यत रूप से इसका भी खुलासा कर देंगे और जो लोगोंने किया है उसलाखं़ पीछे जाएंगे और अच्छी बात है कि जिनके उपर फाइरिंग हुई वो सेफ हैं सुरक्षित है फाइरिंग इंसुगेंट हुआ है जो ओन्डा का शोरूम है शाह जहांपूर में और उसमें इंजल हुए है जो शोरूम के मालिक हैं और उनके वर्कर जो हैं जिनको की हॉस्पिट्री में लाया गया और चारा धिंग है वो और मौके को सेक्यूर किया गया है वहाँ पर टीम्स जो हैं उसको अनेलसिस कर रही है और उसमें जो कुछ वाइटल लीड्स मिली उनके उपर वर्क कर रहे हैं और हम आचावान है कि हम इसके तरह तक जाते हुए इसको पुल पाएंगे पूरा जैसे मैंने कहा कि सारे के सारे समग्र पहलों से देखा जा रहा है और उसको आभी पढ़ा जाएंगे अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ ही चैनल को लाइक फोलो और शेयर करना बिल्कुल मज़िए क्योंकि हमें इंतिजार बना रहता है आपके कमेंज का जो गटना बटीद हुई है मैं समझता हूँ कि जितना सीरियसली हमारे स्पी साब ले रहे हैं जो कि मोके पर आपके सामनों पस्तूपे हैं आईवी साब आए हैं और जिस डंग से तटपरता से प्लिस काम कर रहे हैं मुझे लगता बहुत जल्दी है से लोग ग्रबदार हो जाएंगे और इस एरिया में आपने देखा होगा पिछले कुछ समय में बिल्कुल जो क्राइम है उसको पुलिस की कंट्रोल किया है अब कभी कबार कोई घटना हो जाती है तो मैं समझता हूँ निश्यत रूप से इसका भी खुलासा कर देंगे और जो लोगोंने किया है उ जिनके उपर फाइरिंग भी वो सेफ है सुरक्षित अब फाइरिंग इंसुडेंट हुआ है जो ओंडा का शोरूम है शाजहांपुर में और उसमें एंजर हुए है जो शोरूम के मालिक है और उनके वरकर जो है जिनको की हॉस्टिटी में लाया गया और चारा दिन है वो औ और मौके को सेक्यूर किया गया है वहां पर टीम्स जो है उसको अनेलसिस कर रही है और उसमें जो कुछ वाइटल लीड्स मिली उनके उपर वार कर रहे हैं और हम आशावान है कि हम इसके तह तक जाते हुए इसको बोल पाएंगे तर कौन लोग थे अभी पूस्तास में उसको पूरा जैसे मैंने कहा कि सारे के सारे समग्र पहलों से देखा जा रहा है और उसको आभी पढ़ा जाएंगे मैं हुसीवा बर्मा और आप देख रहे हैं चाइम एट राजस्थान चाइम एट राजस्थान आपका अपना चैनल है अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ ही चैनल को लाइक फोलो और शेयर करना बिल्कुल मतूदिये क्योंकि हमें इंकजार बना लटाएं आपके कमिंस का